हालो एब्रिवान विल्कम बैक टू मैं चानल आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे मेटा मॉर्फोसिस के बारे में सबसे पहले देखिए कि जो डेवलमेंट होता है और्गनिजम्स के अंदर दो तरीके के होता है कुछ और्गनिजम्स ऐसे होते हैं डारेक्ट करेंगे जिसे कि हुमान हो गया ठीक है ना यहां पर देख सकते हूं यह बेबी है यह आडल्ट स्ट्रक्चर है मतलब कि वह साइज में सिर्फ छोटा है और सेक्श्वाली मैच्यूर है और जो आडल्ट होते हैं साइज में बड़े होते हैं और एक्जेक्ली सिमिलार होते है आपको देखने को नहीं मिलेगा सिर्फ साइज और सेक्श्वाली मैच्यूर की बारत आता है ठीक है लेकिन कुछ और गनिजम्स ऐसे होते हैं जिसमें आपको इंडारेक्ट डेबलमेंट देखने को मिलेगा जैसे कि फ्रॉक की हम एक्जांपल लेंगे तो यह होता है उनकी लारभाल और मैंने के टाडपॉल हम उसको कहते हैं और यह होता है उनकी आडल्ट स्ट्रक्चर आप देख सकतो कितनी वहरेशन से यहां पर आपको टेल देखने को मिल रहा है और यहां पर आपको फोर लीम से निकी दीखने को मिल रहा है ठीक है फोर लीम और हैंड लीम दे से जिसका मतलब है कि ट्रांस्ट फॉर्म मतलग की बदलना एक चीज़ों से दूसरे चीज़ों को कनवर्ट होना तो यह जैसे कि मैंने आपको बात कि कि डेवलिमेंट के अकौरिंग दो तरीके के औरगनिजम्स होता है एक direct development एक indirect development यह उंगवन स्मॉल होता है जैसे human हो गया less sexually mature होता है indirect में क्या होगा life cycles में larval stage आ जाता है insect में आपको देखने को मिलेगा amphibia की अंदर आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी कुछ organisms ऐसे होते हैं उनकी जो larva है एकदम simple सा structure होता है जब वो adult को convert होगा तो एकदम complex structure हो जाएगा जैसे कि ओही example हमने देखा हमने देखा कि कैसे मतले की tadpole से आपकी frog बन रहा है यह simple structure है यह थोड़ा complex है ठीक है यहां पर आपको टेल पूछ दिख रहा है यह लीम है heart वगएरा मतलब skin ठीक है ठीक है यह respiration कहां पर गील से कर रहा था यहां पर longs की formation हो रहा है जहां पर retrogressive metamorphosis आपको दिखने को मिलेगा retrogressive का मतलब क्या होता है लार्भा के पास कुछ advanced feature रहता है आडवांस का मतलब क्या है जैसे कि आपने पढ़े होंगे जो invertive rates होते हैं यानिकि पूरिफेरा से लेकर आपकी hemicodates तक ठीक है तो वो लोग और हम लोग हो गए जो बहुत इब्रेट्स हो गया यानिकि ठीक हम लोग के पास जो characters है उसको हम आडवांस feature कहते है ठीक है आचा तो रिट्रोग्रेसिव में क्या होता है लार्भा के पास कुछ आडवांस feature रहता है जब वो लार्भा आडवांस को convert होगा तो ओ फीचर degenerate हो जाता है तो उसको हम रिट्रोग्रेसिव यानिकि पीछे माना पीछे ब्याक कर रहा है ऐसे बोलेंगे एक्जांपल होता ह नॉटो कोड पाया जाना एक advanced feature है लेकिन उनकी लारभा के पास ओही चीज़ होता है जब वो adult होगा नॉटो कोड आपको देखने को नहीं मिलेगा ठीक है इसको हम बोलते हैं retrogressive metamorphosis ठीक है अब हम बात करेंगे metamorphosis इन आंफिविया की अंदर ठीक है तो journey of a tarple to adult amphibia is called amphibia metamorphosis यहां पर आपको development लेने की morphological development भी देखने को मिलेगा और ecological transitions भी देखने को मिलेगा क्योंकि देखें जो यहां उन फ्रॉग के मतलब की tadpole के tadpole कहां पर बन रहा है आपकी पानी के अंदर बन रहा है यह water ठीक है आईसा जो frog होता है वो amphibia क्यों कहता है क्योंकि वो जमीन में भी रहता है और reproduction के लिए वो सिर्फ वो सिर्फ पानी के अंदर आएगा अधरवाई जो मतलब की जमेन में रहता है ठीक है तो यह ecological transition bodily transitions में हो रहा है यह तो हमने देख लिया कि यहां पर tail है टेल से degenerate हो रहा है फिर hand lip बन रहा है यह तो सही है उसके अलावा और वह आपने बहुत सारे चीज़े देख होगे gills मतलब की replace हो जाएगा lungs को लेकि ecological transitions भी हो रहा है बड़ी है ना अच्छा तो अब हम देखेंगे लार्वल स्टेज और development growth and dispersals occur and adult form for the reproduction's लार्भल स्टेज में उनकी growth होता है कोई चीजे को dispersal यानी चीजा होता है लेकिन जो adult stress होता है और हम देखेंगे habitat चीज़े होगा और उनकी food सब्सक्राइब करेंगे अंदर आपकी जनी है यानिके मेठा मोर्पोसिस में क्या चीज़ होता है यह थोड़ा देखिए लारभा को फोकुस करेंगे उनकी लोकोमोसं के लिए आपको देखने को मिलेगा ठीक है यहां पर देख सकते हो अहां पर यह थे अच्छा लोकोमोसं के लिए उनकी टेल होता है अंड रेस्पिरेशन गिल्स के घ्ली जैसे ही रहेंगे पानी के अंदर रहेगा अक्वाड एक दिजल्ब अक्षुजन्ञ होता है पानी के अंदर दिजल्ब स्ट होता है उसको होता है नहीं है । ना या गयासयो 청ण आपकुके अंदर होता है clinical г्लांट्स जो होता है वो यी प्रेजिट होता है लारभा वह आक्वाटिक एंभार्मेंट में रहता है और हरवी वरोस होता है प्लांट प्रोड़क्ट के कंजूम करेगा ञएंगा तो वह क्या क्या चैन्जास आएगा देखिए जो लोकोमोशुंस था उनकी लारभा के टेल वह रिपले रिश्प्रेस हो जाएगा nitrogenous wastage ammonia था उरिया को convert हो जाएगा इंतिक मेंटर जो biler epidermis था glandular layers present था तीक layer को convert हो जाएगा लारभा aquatic environment में था और adult जो होंगे वो terrestrial mode of life जेंगे और जब जरुवरत पड़ेगा पानी कंदर आएंगे reproduction के लिए और भी वरस था लारभा आपकी adult कानी वरस हो जाएगा ठीक है यह था पूरा का पूरा मतलब कि क्या क्या changes हम मतलब कि metamorphosis के दोरान हो रहा है इसके बारे में अब हम देखेंगे कैसे हो रहा है morphological changes associated थे amphibia metamorphosis कैसे हो रहा है specifically जो भी changes होगा metamorphosis के दोरान वो initiate हो रहा है thyroid hormone की thyroid gland की जो hormone होता है यानि कि thyroxine ठीक है न दो हर्मोन होता है एक थायरोक्षीन और ट्राइडो थायरोनेन थायरोक्षीन को हम T4 बोलते हैं अब ट्राइडो थायरोनेन को T3 बोलते हैं अब सेंपल सार T3 अड़ T4 आए से बोल सकते हो यह जब भी thyroid gland बनने के बाद होर्मोन सिक्रेशन होगा होरीक औरगन के पास इनकी रिसेप्ट्स होता है वह जाने के बाद वह एंकाउंटर होने के बाद मतलब को हर्मोन जाने के बाद they can respond सबसे पहले कुछ growth होता है तेल के लीवश फ़र्मेशन होगा दूसरा चीज होता है कि लीवश फर्मेशन होने के बाद टेल की डेथ होता है ठीक है इसे आपने फोटो में भी यहांपर देखे होंगे दिखिए यहां पर रह तेल है यहां पर भी अभी यहां भी यहां पर है ठीक है तो यह चीज होता है डेथ टेल की डेथ होगा री मोडेलिंग अफ इंटेस्टेंज मतलग क्या होता है उनकी जो इंटेस्टेंज था वो हर्वीवर फुडिंग के लिए अडप्टेड था यह हाईली कोईल था और बहुत लें था तो यह कार्निवर के लिए छोड़ आज लेनुत हो जाता है और रीष स्पेसिफिकेशन को मतलग कि कुछ एंजाइन से होता है उनकी लिवर की अंदर क्योंकि हो हर्वीवर था हर भीवर चीजों को डाइजिस करने के लिए कुछ अलग एंजाइम की जौटरूत होता है और अनिमल प्रूडक्ट को डाइजिस् में बनेगा तो अब जैसे दिवाद करेंगे ग्रोथ लोकोमोसन स्टेल में प्रेजेंट होता है जब भी ड्यू टू लोग कंसंट्रेशन और टीट्री हर्मन लीम फर्मेशन होगा तो इसका मतलब यह है कि आंफिविया के अंदर थारड हर्मन होता है मेटामर्फेस के दोरान लोह होने के बज़े से लिम फर्मेशन स्टार्ट हो जाता है फास्ट उल औल स्टॉक्च्चर फर्मेशन होगा उसके बाद जो चीजी दोरेता है वह उसके बात रेत होता है हैं ड लीम फ्रूल फिर हम देखेंगे सेल डेत के टी तरी आनी कि ट्राइड यूझे इंदू कास्पेज 9 क्या होता है डिटल में क्या होता है जैसे कि नॉर्माली ओल्ड देज के बाद सभी लोगों का डेज होता है ना च्छिडेंटल डेज नहीं हुआ है फिर वे देज के बज़े से लेकिन कभी-कभी मतले कि 95 के बाद नॉर्मल डेज होता है नाचुरल डेज होता है ऐसे हमारे बड़ी के अंदर भी जो सेल्स होता है उनका भी नाचुरल डेज होता है वही नाचुरल डेज को इंड्यूस करवाने के लिए कास्पेज 9 एक पाय जाता है ठीक है आच्छा सो य वो जैसे कि निट्रोजीनियस त्थेस अमोनें ता इसकी Tact Paul की आमोनेंज था अब अडल्ट की उरिया है। उर्फ कैसे बनेगा ? अमोनिया को अमोनिया प्लस कारवन डाइकेड मिलने के बद कुछ एंजांविक पनाने के बदक बाइसि उरिया को उरिया को बनगॊनरा नहीं बन रहा था अब वो ऑप कहीं अवी नहीं नहीं अब को बनाना ह divid Kerry कि नोट स्ट्रॉक्शुन होता है कि T3 कंसेंटरेशन स्ट्रॉक्शुन फ़ारूट कईلो होने से देख्ते हैं और पहले अदर हम बात करेंगे अब है हhoр्मोन कंट्रॉन का ऐसे होर्मोन कर रहे हम तो Roh should कर रहा हम सम्हें हैं घंड की बढ़ी के अंदर हो रहा है छो विद्शicios की ब्रडी के अंदर हो रहा है गार होष। जो होता है उनकि हर्चेप्टर की हम बात करें गयाद रखिए की जो हर्मन में रहा होंता है यानि कि अ 3-2 एप्डेटर में ना होंगे नूकलिएस में में पाए जाता है ठिक है नूकलर रिसेप्टर्स होता है याद रखीए थीक है दो तरीके के रिक्टा रिसेप्टर ऐगा रिशेप्टर 30,000 染 Casey बनने से पहले यह रिशेप्टर सारे और अर्गंगन के अंदर पाये जाता है लेुकिन बिटा जो होता है उससे थाय in hoko저 करन zeg के लिए और एक चीजों की जर्रोद होता है जोसको हम बोलते हैं रेटिनोड ठीक है रेटिनोड रिसेप्टर नहीं कि वह बैसिस में वह फंक्शन करेगा जब भी बिटा थारोड रिसेप्टर बिटा नॉट बाइंड दो थारोक्सिंस देन इट प्रिबेंड याली मेटामर् अप्रिविया की मेटामर्फोसिस किस तरिके से हो रहा है उनकी मॉर्फोलोजिकल डिफ्रेंसे और उनकी होर्मोनल लेगुलेशन के बारे में समझ में आ रहा होगा वीडियो के संदाए तो लाइक कीजिए संस्क्राइब कीजिए आपकी दोस्त की साथ पीसार कीजिए थैं थैंकी